नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पर आप सबका स्वागत है। आज हम बताने जा रहे हैं तुलसी विवाह 2023 में कब है। तुलसी विवाह का आयोजन कार्तिक माह के शुक्ल पक्ष की द्वादशी को प्रदोष काल में होता है। द्वादशी तिथि को सूर्यास्त के बाद तुलसी का भगवान शालिग्राम से विवाह कराया जाता है। जानते हैं कि तुलसी विवाह कब है, तुलसी विवाह का शुभ मुहूर्त क्या है, तुलसी विवाह का महत्व क्या है। हिंदू धर्म में तुलसी के पौधे का विशेष महत्व है। हर घर में तुलसी की रोजाना पूजा की जाती है। कहते हैं कि जिस घर में तुलसी पर जल अर्पित किया जाता है वहां हमेशा सुख समृद्धि बनी रहती है। इसके अलावा शाम के समय तुलसी के पास दिया जलाना भी अत्यंत फलदायी माना जाता है। तुलसी के पास दिया जलाने से घर में मां लक्ष्मी और भगवान विष्णु का वास रहता है। खासतौर से कार्तिक मास में तुलसी पूजन का विशेष महत्व है। दरअसल कार्तिक का महीना भगवान नारायण को काफी प्रिय है और इसी माह में तुलसी विवाह का पर्व भी आता है। ऐसे में इस माह में विष्णु जी के साथ तुलसी मां की पूजा करने से कई गुना अधिक लाभ मिलता है। तो आइए जानते हैं कि इस बार तुलसी विवाह कब है और इसका क्या महत्व है। तुलसी विवाह का शुभ मुहूर्त। तुलसी विवाह कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि पर किया जाता है। पंचांग के अनुसार द्वादशी तिथि 23 नवंबर गुरुवार की शाम नौ बजकर शून्य एक मिनट से प्रारंभ होगी। वहीं इसका समापन 24 नवंबर शुक्रवार की शाम सात बजकर शून्य छह मिनट पर होगा। ऐसे में उदयातिथि को मानते हुए तुलसी विवाह 24 नवंबर को ही मनाया जाएगा। कहते हैं इस शुभ संयोग में अपने घर तुलसी शालिग्राम के विवाह रचाने से घर में अपार धन का आगमन होता है और वैवाहिक जीवन में भी खुशियां आती हैं। तुलसी विवाह की पूजन विधि। तुलसी विवाह के दिन घर की स्त्री प्रात काल उठकर नहा धोकर नए कपड़े धारण करे। इसके पश्चात मंदिर या पूजन स्थान को अच्छी तरह से साफ कर फूलों से सजाएं। फिर शुभ मुहूर्त देखकर एक चौकी पर शालिग्राम और दूसरी चौकी पर मां तुलसी का पौधा को स्थापित करें। इसके बाद चौकी के पास एक जल से भरा हुआ कलश रखें और कलश के ऊपरी हिस्से पर ढक्कन के नीचे आम के 5 पत्ते रख दे। तुलसी के गमले में गेरू का पौधा लगाएं। इसके पश्चात शालिग्राम और तुलसी को गंगाजल से स्नान करवाएं और इसके बाद चंदन और रोली का तिलक लगाएं। मां तुलसी को लाल चुनरी ओढ़ाकर गमले में गन्ने से मंडप बनाएं।
गमले के चारों ओर लाल साड़ी लपेटें और एक दुल्हन की तरह मां तुलसी का श्रृंगार करें। घी का दीपक जलाएं और हाथ में चौकी सहित शालिग्राम लेकर तुलसी की सात बार परिक्रमा लगाएं। इसके बाद आरती करें। माता तुलसी का विवाह विधिवत संपन्न होने के बाद वहां बैठे लोगों को प्रसाद बांटें। कैसे मनाएं तुलसी विवाह? तुलसी विवाह के दिन अपने घर में यज्ञ और सत्यनारायण की कथा कराने से विशेष लाभ मिलता है। तुलसी विवाह घर या मंदिर में मनाया जा सकता है। इस दिन शाम तक या तुलसी जी का विवाह होने तक व्रत रखा जाता है। सबसे पहले तुलसी जी के पौधे और भगवान विष्णु की मूर्ति को स्नान कराया जाता है। इसके बाद तुलसी के पौधे को लाल साड़ी या चुनरी, आभूषण और बिंदी आदि के साथ एक दुल्हन की तरह सजाया जाता है। विष्णु जी की मूर्ति को धोती पहनाई जाती है। अब इन दोनों को धागे के माध्यम से एक साथ बांधा जाता है। विवाह में तुलसी जी और भगवान विष्णु पर सिंदूर और चावल की वर्षा की जाती है। इसके बाद सभी भक्तों को प्रसाद बांटा जाता है। tulsi puja vidhi। सुबह प्रात काल उठें और स्नान करें। तुलसी को जल अर्पित करें, सिंदूर लगाएं और फूल चढ़ाएं। धूप दीप से तुलसी की पूजा करें। पूजा के बाद तुलसी की माला का जाप करें। ये बन रहा है शुभ संयोग। तुलसी विवाह कार्तिक मास के शुक्ल पक्ष की द्वादशी तिथि के दिन किया जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार कार्तिक शुक्ल द्वादशी तिथि 23 नवंबर 2023 की शाम पाँच बजकर नौ मिनट से प्रारंभ होगी और 24 नवंबर शुक्रवार की शाम सात बजकर पैंतालीस मिनट पर समाप्त होगी। तुलसी जी को धन की देवी मां लक्ष्मी का अवतार माना गया है। वहीं शुक्रवार का दिन मां लक्ष्मी को समर्पित है। इस साल तुलसी विवाह 24 नवंबर 2023 शुक्रवार के दिन होगा। ऐसे शुभ संयोग में अपने घर में शालिग्राम तुलसी विवाह रचाने से व्यक्ति को अपार धन और सुख समृद्धि की प्राप्ति होगी। tulsi vivah की katha। प्राचीन काल में जलंधर नामक राक्षस ने चारों तरफ बड़ा उत्पात मचा रखा था। वह बड़ा वीर तथा पराक्रमी था। उसकी वीरता का रहस्य था उसकी पत्नी वृंदा का पतिव्रता धर्म। उसी के प्रभाव से वह विजयी बना हुआ था।
जलंधर के उपद्रवों से परेशान देवगण भगवान विष्णु के पास गए तथा रक्षा की गुहार लगाई। उनकी प्रार्थना सुनकर भगवान विष्णु ने वृंदा का पतिव्रता धर्म भंग करने का निश्चय किया। उन्होंने जलंधर का रूप धरकर छल से वृंदा का स्पर्श किया। वृंदा का पति जलंधर देवताओं से पराक्रम से युद्ध कर रहा था, लेकिन वृंदा का सतीत्व नष्ट होते ही मारा गया। जैसे ही वृंदा का सतीत्व भंग हुआ, जलंधर का सिर उसके आंगन में आ गिरा। जब वृंदा ने यह देखा तो क्रोधित होकर जानना चाहा कि फिर जिसे उसने स्पर्श किया वह कौन है। सामने साक्षात विष्णु जी खड़े थे। उसने भगवान विष्णु को शाप दे दिया, जिस प्रकार तुमने छल से मुझे पति वियोग दिया है, उसी प्रकार तुम्हारी पत्नी का भी छलपूर्वक हरण होगा और स्त्री वियोग सहने के लिए तुम भी मृत्यु लोक में जन्म लोगे। यह कहकर वृंदा अपने पति के साथ सती हो गई। वृंदा के शाप से ही प्रभु श्री राम ने अयोध्या में जन्म लिया और उन्हें सीता वियोग सहना पड़ा। जिस जगह वृंदा सती हुई वहां तुलसी का पौधा उत्पन्न हुआ। एक अन्य कथा में आरंभ यथावत है, लेकिन इस कथा में वृंदा ने विष्णु जी को यह शाप दिया था कि तुमने मेरा सतीत्व भंग किया है, अत तुम पत्थर के बनोगे। यह पत्थर शालिग्राम कहलाया। विष्णु ने कहा, हे वृंदा, मैं तुम्हारे सतीत्व का आदर करता हूं, लेकिन तुम तुलसी बनकर सदा मेरे साथ रहोगी। जो मनुष्य कार्तिक एकादशी के दिन तुम्हारे साथ मेरा विवाह करेगा, उसकी हर मनोकामना पूरी होगी। बिना तुलसी दल के शालिग्राम या विष्णु जी की पूजा अधूरी मानी जाती है। शालिग्राम और तुलसी का विवाह भगवान विष्णु और महालक्ष्मी का ही प्रतीकात्मक विवाह माना जाता है। तो कैसे लगी आपको यह जानकारी? अगर अच्छी लगी हो तो हमारे चैनल को डोट सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। आपका दिन शुभ रहे। धन्यवाद।